हे एवरीवन, स्वागत है आपका स्टॉक एनालिसिस की एक और नई वीडियो में। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। स्टॉक एनालिसिस की डेली वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूं। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, ये कोई भी क्लिक बेट वीडियो नहीं है। आप डेली सेवन थाउजेंड रुपीज़ कमा सकते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिए, मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा कि आप कैसे सेवन थाउजेंड रुपीज़ डेली कमा सकते हैं। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला स्टॉक है हमारे पास टाटा मोटर्स। ये हमारे पास सेलिंग के लिए आया है। कल भी हमने स्टॉक प्रोवाइड किया था, इसमें एम पैटर्न बना था, आज उसकी नेकलाइन ब्रेकडाउन हुआ और ये बहुत ही अच्छा परफॉर्म करा। एग्जैक्ट 400 का हमने टारगेट दिया था, आज सक्सेसफुली वो टारगेट अचीव हुआ है। कल इसको हम कंटिन्यूएशन में ट्रेड करेंगे। इन केस अगर आपने कल की वीडियो मिस कर दी तो आई बटन में मैं उसकी लिंक डाल दूंगा, आप वो वीडियो वहाँ से देख सकते हैं। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक सपोर्ट एरिया है 400 का। कल अगर ये फ्लैट खुलता है, यहाँ पे एक अच्छी बेरिश कैंडल सेटल होती है और इसके सपोर्ट एरिया का ये ब्रेकडाउन देता है, तो हम यहाँ पे एक सेल की ट्रेड इनिशिएट करेंगे for a target of 390 with the SL of 2 to 3 point. In case अगर इसने अपर स्विंग को ब्रेक कर दिया तो हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे, या कल ये गैप अप खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। दूसरा स्टॉक है हमारे पास BPCL। ये हमारे पास बाइंग के लिए आया है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें एक फ्लैग एंड पोल का पैटर्न बना है। ये है इसका पोल एंड ये है इसका flag. Previous four to five days से ये एक सिमिलर रेंज में ट्रेड कर रहा था। आज इसने एक अच्छी बुलिश कैंडल फॉर्म की है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक रेजिस्टेंस एरिया है 350 से लेकर 349 का। कल अगर ये फ्लैट खुलता है, यहाँ पे एक अच्छी बुलिश कैंडल सेटल होती है, तो हम यहाँ पे एक बाइंग की ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं for a target of 357.50 with the SL of 2 to 3 point. In case अगर इसने अपने प्रीवियस स्विंग को ब्रेक कर दिया और यहाँ से नीचे चला गया तो हम इसे छोड़ देंगे, या कल ये गैप डाउन खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड नहीं इनिशिएट करेंगे। तीसरा stock India bull housing finance, ये हमारे पास सेलिंग के लिए आया है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक सेलिंग ट्रेंड में है एंड प्रीवियस स्विंग के पास ट्रेड कर रहा है। 15 मिनट टाइम फ्रेम पे इसका एक सपोर्ट एरिया है 136.25 से लेकर 136 का। कल अगर ये फ्लैट खुलता है, यहाँ पे एक अच्छी बेरिश कैंडल से अपने सपोर्ट एरिया को ब्रेक करता है, तो हम यहाँ पे एक सेल की ट्रेड इनिशिएट करेंगे for a target of 131 with the SL of 1 to 2 point. In case अगर इसने अपने अपर स्विंग 137.50 के एरिया को ऊपर की साइड ब्रेक कर दिया तो हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे, या कल ये गैप अप खुल गया तो भी हम इसमें कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आप डेली सेवन थाउजेंड रुपीज़ कैसे कमा सकते हैं। लास्ट स्टॉक हमने आपको बताया है इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस, ये हमने आपको सेल के लिए दिया है 136 के लेवल के नीचे फॉर अ टारगेट ऑफ 131। आपको अपने डैशबोर्ड में आना है, जो भी आप ब्रोकर यूज़ करते हैं वहाँ पे आपको India bull housing finance type करना है और यहाँ पे उसको ऐड कर लेना है। जैसे ही आप कल इसको ट्रेड करेंगे, सेल की ट्रेड करेंगे, यहाँ पे आपको इसमें 1400 क्वान्टिटी सेल करनी है फॉर अ लेवल ऑफ 136।
जैसे ही आप 1400 क्वांटिटी यहाँ पे सेल करेंगे इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस की 136 से 131 पाँच पॉइंट होते हैं, 1400 into five point equal to seven thousand rupees. आप इस तरह से सेवन थाउजेंड रुपीज़ कमा सकते हैं। बट ध्यान दीजिए इसमें आपको रिस्क भी मिलेगी जो है कि होगी थ्री टू फोर थाउजेंड की। अगर आपकी रिस्क कैपेसिटी उसको अलाउ कर रही है तो ही आप ट्रेड लीजिएगा, वरना आप इसमें छोटी क्वांटिटी से भी ट्रेड लेके प्रैक्टिस कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thank you.